नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे फाइनेंशियल bubble के बारे में जो आज से 400 साल पहले हुआ था। बैक इन 1600 एक bubble क्रिएट हुआ था फाइनेंशियल मार्केट में, जिसे हम Tulip Mania या tulip bulb bubble के नाम से जानते हैं। बहुत सारे पर्सनल फाइनेंस रिलेटेड बुक को अगर आप पढ़ते हो तो उसमें आप Tulip Mania के बारे में ज़रूर सुना होगा। लेकिन ये Tulip Mania है क्या, हुआ कैसे था और उस जमाने का जो bubble था उसे हमें आज के दिन पे क्या सीखने को मिलता है, उसके बारे में बात करेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। नाउ पहले समझ लेते हैं कि what is a bubble. In a financial bubble the asset price is way too high when in compare with its underlying value. For example 1999 से 2000 तक आपने देखा जो tech bubble हुआ था, tech bubble के टाइम पे बहुत सारे कंपनीज अपने आईपीओज लाके आ रहे थे और उस आईपीओ के पीछे अगर वो लोग .net या .com, बेसिकली कंपनी के नाम के पीछे अगर .net या .com लगा देते थे, उस आईपीओ को लेने के लिए ना लोगों का मतलब लोगों में मारामारी होता था और ये इतना ज़्यादा ओवर सब्सक्राइब्ड होता था क्योंकि सबको ये लगता था कि जो टेक रिलेटेड कंपनीज है, जो इंटरनेट बिजनेस रिलेटेड कंपनीज है, ये आगे जाके बहुत अच्छा करने वाला है। तो कंपनीज तो कंपनी कुछ प्रोड्यूस नहीं करती थी, सिर्फ कंपनी के नाम के पीछे अगर टेक होता था तो उसे बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन मिलता था, जिसके कारण एक bubble फॉर्म हुआ था और प्राइस इस लेवल पे पहुंच गया था बैक इन 2000 पे कि वो सस्टेनेबल नहीं था एंड इट बर्स्ट। आपको सबको पता है उसके बाद क्या हुआ, मार्केट क्रैश हुआ और बहुत सारे ऐसे कंपनीज थे, बहुत सारे लोग ऐसे थे जो बैंकरप्ट हो गए, बहुत सारे कंपनीज थे जो ऐसे ही आए थे वो ऐसे ही मार्केट से चले गए। ऐसे ही सिमिलर सा कुछ हुआ था बैक इन 2008, जहाँ पे, अ, जो हाउसिंग क्राइसिस हुआ था यूएस में, लेहमन ब्रदर्स का नाम का एक बैंक था जो भी डूब गया। तो अगर आप हिस्ट्री को उठा के देखते हो, फाइनेंशियल मार्केट में बबल्स का कोई कमी नहीं है। तो इससे सवाल ये आता है, क्या हम आज के दिन पे bubble पे हैं, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। पहले समझ लेते हैं Tulip Mania क्या है। Tulip Mania समझने से पहले ये समझते हैं कि इसका स्टोरी कौन सा है। Basically back in those days जो टर्की का सुल्तान थे वो Ottoman empire से कुछ exotic fruits, exotic flower Ottoman empire से Vienna पे भेजे थे और इन सारे एग्जॉटिक फ्लावर्स में एक ऐसा फ्लावर था जिसे tulip के नाम से जाना जाता था, जो बहुत उस ज़माने के, अ, जो यूरोप के लोग थे वो tulip को कभी नहीं देखे थे इससे पहले, क्योंकि वो उनके लिए एक ब्रांड न्यू फ्लावर था और ये बहुत ही डेलिकेट था, क्योंकि tulip ऐसे ही उगता नहीं है। Tulip को, tulip की जो सीड्स है, अगर सीड से आपको प्लांट बनाना है और उस प्लांट से अगर फ्लावर निकालना है तो आपको 7 से 10 साल वेट करना पड़ता है। तो इसीलिए ये फ्लावर बहुत कम लोग, बेसिकली जो अमीर लोग या हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल है, वही लोग इस फ्लावर को अफोर्ड कर पाते थे। तो जो अमीर लोग थे उनके सर्कल में ये फ्लावर, उनके गार्डन में, उनके लॉन पे ये फ्लावर हुआ करता था। और देखते ही देखते पूरा यूरोप में ये जो tulip था ना, ये एक्चुअली एक लग्जरी स्टेटमेंट बन गया, एक लग्जरी आइटम बन गया। एक tulip को अगर आपको सीड से उगानी है तो आपको सात से दस साल टाइम लगता था, और अगर आपको tulip को tulip के बल्ब से निकालना है, tulip के बल्ब से tulip का पौधा होता है और उससे फ्लावर होता है जिसे टू टू थ्री इयर्स लगता है। बेसिकली एक हाई मेंटेनेंस प्लांट था और देखने में भी सुंदर था। तो ये बेसिकली एक फैशन स्टेटमेंट, ये बेसिकली एक लग्जरी स्टेटमेंट ऐसा बन गया था उस ज़माने के जो अमीर आदमी थे उनके बीच में। और इस चीज़ को देखते लोगों को लगता था कि ये एक अच्छा आइटम है जिसके ऊपर हम बिजनेस कर सकते हैं, tulip के बल्ब निकाल के उससे प्लांट बना सकते हैं और उस प्लांट से फ्लावर बनती है जो बहुत ही कम टाइम पे बनता है। तो बहुत सारे लोग आए और इसके ऊपर ट्रेडिंग या बिजनेस करने लगे और ऐसे देखते देखते ये जो tulip था ये पूरा यूरोप में फैल गया और इसका डिमांड बहुत हाई था, सप्लाई साइड में बहुत ही कंस्ट्रेंट था, बहुत ही कम सप्लाई हुआ करता था, जिसके कारण tulip bulb का जो प्राइस था ये बहुत ही लाइक रॉकेटिंग था। तो अगर आपको उस अगर आप उस ज़माने पे होते तो आपको अगर एक tulip bulb खरीदना है तो आपको आप हो सकते हैं उस प्राइस से एक घर खरीद सकते थे। तो इस ऊंचाई पे पहुंच गया था tulip bulb का प्राइस। अब बात करते हैं ट्रेडर्स के बारे में। आपको पता होगा कि वर्ल्ड का पहला स्टॉक एक्सचेंज वो था एम्स्टर्डम स्टॉक एक्सचेंज, और इस tulip का जो बढ़ते हुए डिमांड था इसे देखते हुए tulip को कमोडिटी सेगमेंट में इंक्लूड कर दिया गया। तो कोई भी चाहे तो tulip के ऊपर ट्रेडिंग कर सकता है। बहुत सारे प्रोफेशनल ट्रेडर्स, बहुत सारे आम आदमी ये चीज़ देखता था कि ये जो tulip का प्राइस है और ये चीज़ जो tulip का डिमांड है ये एवर ग्रोइंग है, ये कभी नीचे नहीं आने वाला। तो उसके कारण उन लोगों ने लेवरेज ले, यानी कि आप क्रेडिट लेके ट्रेडिंग करने लगे और वो लोग इतना ज़्यादा क्रेडिट लेने लगे जो वो लोग अफोर्ड नहीं कर पाते थे। उससे इस चीज़ पे भरोसा था कि जो tulip का प्राइस है ये हमेशा ऊपर जाएगा। अगेन आपको पता है कभी भी कोई भी एसेट का अंडरलाइंग वैल्यू से अगर उस एसेट का प्राइस या वैल्यूएशन डिटैच हो जाता है तो bubble फॉर्म होती है, और बिल्कुल ऐसा ही हुआ था tulip bulb bubble के साथ। और देखते ही देखते ये bubble अपने टॉप पे पहुंचा और वो bubble फूट गया। और उस चक्कर में जो प्रोफेशनल ट्रेडर्स थे जो लेवरेज लेके या क्रेडिट लेके ट्रेडिंग कर रहा था वो लोग बैंकरप्ट हो गए और बहुत सारे नुकसान हुआ, बहुत सारे लोग बैंकरप्ट हो गए, बहुत सारे कंपनीज देवलिया हो गया। So the bottom line is wild speculation and unexpected return can lead to a bubble. तो अगर आप कोई भी एसेट क्लास में इन्वेस्ट करते हो आपको पहले ये देखना चाहिए उस एसेट क्लास का अंडरलाइंग वैल्यू क्या है और किस वैल्यूएशन पे वो एसेट ट्रेड कर रहा है। बैक इन टुडेज डेट, आज के दिन पे tulip bulb का जो bubble बर्स्ट हुआ था उसके साथ आज का ग्लोबल मार्केट सिनेरियो को कंपेयर करके समझने का ये कोशिश करते हैं कि आज हम किस स्टेज पे हैं।
और आज के दिन पे क्या है, जो रिटेल इन्फ्लेशन है वो ऑल टाइम हाई पे है। अगर आप यूएस पे देखते हो, ये जो इन्फ्लेशन का प्रॉब्लम है ये बेसिकली एक इंडिया का प्रॉब्लम नहीं है, ये वर्ल्ड वाइड प्रॉब्लम है। अगर आप रशिया और यूक्रेन का जो कॉन्फ्लिक्ट है वो देख सकते हो, कमोडिटी प्राइस बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही ऊपर है। इंडिया का जीडीपी ग्रोथ वर्ल्ड बैंक और जो है वो कट कर रहा है, यानी कि जीडीपी ग्रोथ में स्लो डाउन होने वाला है। तो अगर आप इस टाइम पे एक एज एन इन्वेस्टर अगर आप चाहते हो कोई भी एसेट के ऊपर ट्रेड करना या कोई भी एसेट के ऊपर इन्वेस्ट करना, स्पेशली जो स्पेकुलेटिव एसेट है, अगर हम स्पेकुलेटिव एसेट के बारे में बात करें, हम बात कर सकते हैं क्रिप्टो मार्केट के बारे में। क्रिप्टो मार्केट अच्छा है कि बुरा है उसके ऊपर एक अलग टॉपिक बन सकता है, लेकिन आपको ये जान के शायद से हैरानी होगी कि लगभग चालीस हज़ार डिफरेंट डिफरेंट क्रिप्टो करेंसीज हैं। तो और हर एक क्रिप्टो करेंसीज चल रहा है, कोई भी सोशल मीडिया पे आके आपको इन्फ्लुएंस कर सकता है और इस जो इसका जो प्राइस मूवमेंट है बहुत ज़्यादा है। तो अगर आप कोई भी क्रिप्टो करेंसी में स्पेशली एक्सपोजर ले रहे हो तो आपको उसके ऊपर ज़्यादा डिटेल में स्टडी करना चाहिए, उसका वैल्यूएशन पे आपको ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। सिर्फ क्रिप्टो मार्केट पे ही नहीं, अगर आप स्टॉक मार्केट में भी आते हो, बहुत सारे mid cap small cap stocks ऐसे हैं जो एक अनसस्टेनेबल वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है। तो आपको इस सिचुएशन में, इस ग्लोबल इकोनॉमिक सिचुएशन में इन्वेस्ट या ट्रेड करना है तो आपको समझना चाहिए उस अंडरलाइंग एसेट का एक्चुअल वैल्यूएशन क्या है। अगर वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा है, अगर आपको लगता है कि ये कंपनी का वैल्यूएशन जो अंडरलाइंग एसेट्स है उससे कहीं ज़्यादा डिफर हो रहा है, तो आपको ऐसे ट्रेड या ऐसे इन्वेस्टमेंट से दूर रहना चाहिए। जो दूसरा चीज़ है वो है, अगर आपके पास लमसम अमाउंट है और जो आप इन्वेस्ट करना चाहते हो तो इस टाइम पे लमसम इन्वेस्टमेंट एक अच्छी चीज़ नहीं है। आप स्टैगर्ड मैनर पे इन्वेस्ट कीजिए। अगर आपके पास दस लाख है तो आप तीन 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 लाख करके थ्री मंथ्स जो इक्वल है उस पर थ्री मंथ्स में डिवाइड कीजिए और मार्केट में इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि जो रिटेल इन्वेस्टर है वो बहुत ही ज़्यादा मार्केट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। जो एफ पी आईज और, और एफ आई आईज है वो मार्केट से बहुत सारे पैसे को वापस ले रहे हैं। तो ये एक, एक सिचुएशन है जहाँ बहुत सारे अनसर्टेनिटीज़ है। सो इस टाइम पे अगर आप स्टॉक मार्केट में जाते हो इन्वेस्ट करने के लिए या ट्रेड करने के लिए, so please be very careful. तो आशा है आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।